होग या कर में चली कोर्स देख लेदे इस गाने में जो कोर्स यूज हुए है second fret-pick cable है इसको अजली करने के लिए कि रेच्प्रक्स पर इसको पहला कॉर्ट मेरा वह है E minor, C major, G major, and D major, ठीक है, और last में एक quarter लगेगा, वो है, B major, ठीक है, तो इतने chords उसमें फिर से देख लेता है, E minor, C major, G major, and D major, in the last में, B major, ठीक है, और जसमें rhythm उस हुई है, वो है, down, up, down, up, down, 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 up, down, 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 again, down, up, down, up, down, again, up, down, up, down, and last में, down, up, ठीक है, रास में जो down, up लग रगा, वहीं ऐसा filler काम करेगा, फिर से और स्टार्टिंग में थोड़ा सा प्लकिंग पैटर्न यूस भूआ है, बेसिक सा पैटर्न है वो आपको मैं जब वो कार्ट से एक्स्प्रेंग करूंगा तब मैं एक्स्प्रेंग कर दूगा, ठीक है, तो अब चलते हैं प्रोग्रेशन की तरफ तो जो पहली लाइन है, उसकी प्रोग्रेशन है, वो है, E minor to C major, then G major to D major यही पर प्लकिंग पैटर्न आपको यूस करना, चाहे तो यूस कर सकते हैं, या तो simply आप डाउन डाउन स्ट्रोक भी कर सकते हैं, इस तरीके से ठीक है इस तरीके से अब इसमें जो मैंने प्लकिंग पैटर्न यूस किया, बहुत ही सिंपल सी है, E minor के लिए और G major के लिए लेगे 6, 5, 1, 2, 6, 5, 1, 2, and C major के लिए 5, 4, 1, 2, and D के लिए 4, 3, 1, 2, अब चाहे तो ये यूस कर सकते हैं, या फिर सिंपली डाउन स्ट्रोक यूस कर सकते हैं, अब इसके बाद की जो प्रोग्रेशन है वह एक्जैक्ली सेम है, E minor, C major, G major and D major, अब चाहे तो इसको year मौन और साथ्सके में इसमिभी डाउन स्ट्रोप कर सकते हैं, लेकिन अगर आप इस था ही रिदम प्ले करें गे तो यादा took तो यह है दाऊन अब टैप जाथ कहा है अब चाहे तो यह प्ले करें शाहे सिंप्ली डाउन स्ट्रोक्स ठीक है अब लेकिन इसके बाद जो पार्ट है ही रिये वाला जो हम पारे अलोड़ी प्ले कर चुके हैं अन्प्लग अब इसको रिदम में प्ले करना है तो यह E- C major, G major, D major अब आगे बहते हैं अब आगे जो प्रोग्रेशन है वह है G major to D major then E minor to C major यह पूरी प्रोग्रेशन आगे के तीन लाइनों के लिए एक्साटली सेम रहेगी सिर्फ जो लास्ट लाइन उसके लिए वह चेंज होगी वह है G, D to B major, तो यह starting से कुछ इस तरीके से है same progression next line के लिए अब यहां पर B use होगा इसको रिदम में प्ले कर लेता है इसके बाद बापिस हम वो लाइन रिपीट करेंगे इसके बाद exactly same line हमें रिपीट करनी है ही यह वाली ऐ माइनर, C major, G major, D major the same progression ऍहरी कर अब जिए बाद के बाद की progression होए G D to E minor to C major, ठीक है, next line के exactly same है, भी कुछ तरीके से ही, आचेती आचेती सुने रात ना लगे, आजावे, आजा सुने रात ना लगे, ये परग्राफ दो बार रिपीट करना है, ठीक है, 6 जिल कि आचेती सुने, रात ना लगे, आजावे, आजा सुने रात ना लगे, ये इसके बाद जो प्रोग्रेशन है, वह अलगे प्लेए कर चुके है, G D Em to C फोर ताइमस, ठीक है, उसके बाद की बी जो प्रोग्रेशन है, वह E minor to C major to G to D फोरीके भी कुछे सरीके से है, शुक्र मनावा को लागे कि अम जावे इसके बाद वापिस सेम प्रोग्रेशन है जो हम अलड़ी प्ले गर चुके हैं ठीक है सेम प्रोग्रेशन है बस वर्ट्स चेंज ए ठीक है इसमें कुछ भी चेंज नहीं है तो लास्वाली जो लाएन है हानिया वारी वह भी हम रिपीट करेंगे इसके बाद वापिस तेरी अधिक है तो यह गाना बहुत ही इजी सा है ठीक है तो आई हो पाप उसको प्ले कर लेंगे अगर फिर भी कोई कन्फिजन है तो अगमें सक्षिन में पूर्श सकते हैं अगर लेसे चला को तो प्लीज सब्स्राइब करिए और अपने दोजों साथ शेर कीजिगा और इसके रिटन कॉट्स मेरी वेबसाइट पर मिल जाएंगे लिंक आपको डिस्क्रिप्शिन पर मिल टो अग़्ों शेट सकते हैं आपको और छोतुा ऑपको बार Tuesday